नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं प्रखर श्रीवास्तव आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Guru Ghantal में। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है presidential versus parliamentary form of government. निकल पड़ते हैं आज के सफ़र पर और जानते हैं कि जो Presidential form of government है वो Parliamentary form of government से कितना अलग है, दोनों के मेरिट्स और डीमेरिट्स के बारे में। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि पूरे वर्ल्ड में तीन तरह की फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। एक प्रेसिडेंशियल, दूसरा पार्लियामेंट्री और तीसरा एक बीच का है जिसको कि हम लोग सेमी प्रेसिडेंशियल कहते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे Presidential form of government के बारे में। Presidential form of government के बारे में बात करने से पहले मैं आपको दो बहुत ही की पॉइंट बताना चाहता हूं। अगर ये आपको याद हो गए तो आपको प्रेसिडेंशियल और Parliamentary form of government में कभी भी अंतर करने में दिक्कत नहीं आएगी। एक होता है दोस्तों हेड ऑफ the state और दूसरा होता है head of the government. Head of the state क्या होता है? जो कि देश का हेड होता है। स्टेट में याद रखिएगा, स्टेट का मतलब होता है, यहाँ पर कंट्री में किसी राज्य की बात नहीं कर रहा हूँ। हेड ऑफ द स्टेट का मतलब क्या होता है कि कंट्री का हेड कौन है, और हेड ऑफ the government मतलब क्या होता है कि गवर्नमेंट का हेड कौन है, जो देश में सरकार चल रही है उसका गवर्नमेंट कौन है। तो Presidential form of government में head of the state and head of the government, ये दोनों कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। लाइक इन यूएसए, यूएसए में head of the state and head of the government दोनों डोनाल्ड ट्रंप हैं, ठीक है। इनको और याद रखिएगा, जो प्रेसिडेंट होता है, जो कि head of the state head of the government दोनों होता है, वो किसके द्वारा चूज किया जाता है? वो चूज किया जाता है लोगों के द्वारा डायरेक्टली। अभी आपको पता है 2020 के एंड में आने वाला है यूएसए में चुनाव है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, he is not accountable to legislature. मतलब जो पार्लियामेंट होती है, Presidential form of government जिस भी कंट्री में फॉलो होता है, वहाँ पर प्रेसिडेंट लेजिस्लेचर को रिस्पॉन्सिबल नहीं होता है। मतलब अगर मान लीजिए कि पार्लियामेंट ने लेजिस्लेचर, लेजिस्लेचर या पार्लियामेंट जो भी आप कहिए, अगर उसने प्रेसिडेंट के किसी भी डिसीजन पर उंगली उठाई तो प्रेसिडेंट रिस्पॉन्सिबल नहीं है कि वो उनके सवालों का जवाब उन्हें दे, ठीक है। अब मैं इसके अपोजिट में बात करूंगा Parliamentary form of government के बारे में। Parliamentary form of government दोस्तों क्या होती है, जिसमें कि head of the state president होता है, लाइक जिस तरह का हमारे देश में रामनाथ कोविंद हैं, और हेड ऑफ the government कौन होता है? प्रधानमंत्री, प्राइम मिनिस्टर, जो इस वक्त नरेंद्र मोदी हैं। प्रेसिडेंशियल में दोनों head of the state and the head of the government दोनों कौन होता है? राष्ट्रपति होता है, इसीलिए उसको Presidential form of government कहते हैं, जहां सब कुछ प्रेसिडेंट होता है। पार्लियामेंट्री में क्या होता है? Head of the state president and head of the government prime minister.
और याद रखिएगा कि जो प्राइम मिनिस्टर होता है वो he is the leader of the majority party in the legislature. जो भी पार्टी मेजॉरिटी में आती है वो उसका लीडर होता है, ठीक है। नरेंद्र मोदी बीजेपी के इस वक्त लीडर हैं, भारत के प्रधानमंत्री हैं, क्योंकि बीजेपी के पास मेजॉरिटी है, ठीक है। और he is accountable to the legislature. कल को अगर नरेंद्र मोदी कोई भी स्टेप्स लेते हैं तो वो लेजिस्लेचर को अकाउंटेबल है, पार्लियामेंट में उसकी जवाबदेही होती है। आप अक्सर देखते होंगे कि हमारे देश में अगर रूलिंग पार्टी कुछ भी करती है तो अगले दिन पार्लियामेंट में अपोजिशन पार्टी उसको घेरती है, उससे सवाल पूछती है। तो यहाँ पर अकाउंटेबिलिटी होती है। Presidentialformofgovernment में किसी भी तरह की अकाउंटेबिलिटी नहीं होती है। और याद रखिएगा दोस्तों, हेड ऑफ the state यहाँ पर प्रेसिडेंट भी हो सकता है और राजा भी हो सकता है। तो याद रखिएगा जहाँ पे राजा हेड ऑफ the state होता है उसको हम लोग कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, और जहाँ पर प्रेसिडेंट होता है उसको हम लोग कहते हैं पार्लियामेंट्री रिपब्लिक। जैसे हमारे देश में दोस्तों क्या है, पार्लियामेंट्री रिपब्लिक, क्योंकि हेड ऑफ the state Bharat का राष्ट्रपति है Ramnath Kovind, and head of the government कौन है, हेड ऑफ the government है Narendra Modi, prime minister of India. और याद रखिएगा जित parliamentary formofgovernment में ये जो हेड ऑफ the state होते हैं, चाहे वो मोनार्क हों चाहे वो आपका प्रेसिडेंट हो, ये आपके सेरिमोनियल एग्जीक्यूटिव होते हैं। मतलब इनका जो पद होता है ना वो सिर्फ एक कहते हैं ना सेरिमोनियल है, दिखावे का है। एक राजा की ताजपेशी हो गई, ताजपोशी हो गई, मगर उसके पास कोई पावर नहीं है, ठीक है। तो ये सारे, ये दोनों क्या कहलाते हैं, सेरिमोनियल एग्जीक्यूटिव कहलाते हैं। और इसी में दोस्तों एक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट और आती है जिसको कि हम लोग कहते हैं semi presidentialformofgovernment, ठीक है। यहाँ पे हेड ऑफ the state कौन होता है, राष्ट्रपति, same as that of the parliamentary formofgovernment. Prime minister कौन होता है, हेड ऑफ the government होता है। एंड यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर और उसके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर रिस्पॉन्सिबल होते हैं किसको, लेजिस्लेचर को, ठीक है। तो इसीलिए दोस्तों अगर देखा जाए तो सेमी प्रेसिडेंशियल में, सेमी प्रेसिडेंशियल सिस्टम जो है वो कहीं ना कहीं इसमें लगभग प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर दोनों के पास कुछ कुछ पावर होती है। इसीलिए एक बीच का भी दायरा है जिसको कि हम लोग सेमी प्रेसिडेंशियल कहते हैं। पार्लियामेंट में प्रेसिडेंट जो कि हेड ऑफ the state है वो सिंपल एक नॉमिनल एग्जीक्यूटिव कहलाता है। अब मैं आपको फीचर्स बता दूं, फीचर्स जो कि हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि प्रेसिडेंशियल सिस्टम में प्रेसिडेंट की सब कुछ होता है, head of the state, head of the government, उसके पास वीटो पावर होती है, ठीक है। वो लेजिस्लेचर, पार्लियामेंट के किसी भी लॉ के खिलाफ अपने वीटो का इस्तेमाल कर कर उसको रद्द कर सकता है, जैसे कि डोनाल्ड ट्रंप, ठीक है। और याद रखिएगा presidentialformofgovernment में लेजिस्लेचर, लेजिस्लेचर चाहकर भी पार्लिया प्रेसिडेंट को हटा नहीं सकती, क्योंकि यहाँ पर कोई नो कॉन्फिडेंस मोशन नहीं लागू हो सकता प्रेसिडेंट के खिलाफ। प्रेसिडेंट जितने साल के लिए बना है वो वहाँ पर बना रहेगा, ठीक है।
और प्रेसिडेंट के पास पावर होती है, जैसे कि हमारे देश के राष्ट्रपति के पास पावर है कि वो आ, कहीं ना कहीं जो क्रिमिनल को अगर डेथ सेंटेंस मिलती है तो उसको मर्सी प्रोवाइड कर सकता है, ठीक है, उसको पार्डन प्रोवाइड कर सकता है। लेकिन हमारे देश में राष्ट्रपति ये नहीं करता है। राष्ट्रपति उस डिसीजन को भेजता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के पास, council of minister then decision लेकर राष्ट्रपति के पास भेजती है। राष्ट्रपति सिर्फ हाँ या ना करता है according to council of minister, ठीक है, एडवाइस। तो लेकिन Presidentialformofgovernment में क्या होती है, प्रेसिडेंट डिसाइड कर सकता है, वो इंडिपेंडेंट है, वो चाहे तो किसी को मर्सी डेथ मर्सी दे सकता है और चाहे तो किसी को डेथ सेंटेंस भी सुना सकता है, मतलब कोर्ट ने सुनाया है उसको कंटिन्यू रख सकता है। और डायरेक्टली ये इलेक्ट्रल कॉलेज के थ्रू इलेक्ट किया जाता है लोगों के द्वारा। मेरिट क्या है? सेपरेशन ऑफ पावर। याद रखिएगा दोस्तों, प्रेसिडेंशियल सिस्टम में लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, इनका पावर बिल्कुल सेपरेट है, ठीक है। ये एक दूसरे के काम में दखल अंदाजी एक परसेंट नहीं कर सकते हैं। दूसरा एक्सपर्ट गवर्नमेंट, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर होता क्या है कि जो राष्ट्रपति होता है वो खुद अपने नुमाइंदे चूज़ करता है, पार्लियामेंट चूज़ नहीं करती है। तो राष्ट्रपति क्या करता है कि हर फील्ड के नॉलेजेबल लोगों को चुन चुन कर लाता है, तो एक एक्सपर्ट गवर्नमेंट बनती है। ऐसा नहीं है कि जिस तरह हमारे देश में है कि एक दसवीं फेल मिनिस्टर बन जाता है, ऐसा नहीं है। गवर्नमेंट एक्सपर्ट होती है, इसीलिए स्टेबिलिटी बनी रहती है, क्योंकि चार साल के अंदर अंदर किसी भी तरह का नो कॉन्फिडेंस मोशन आप नहीं ला सकते प्रेसिडेंट के खिलाफ। And less influence of the party system, यहाँ पार्टी सिस्टम का कोई रोल ही नहीं होता है, जो कुछ भी रोल है प्रेसिडेंट का रोल है, तो यहाँ पर पार्टी पॉलिटिक्स नहीं होती है। लेकिन डीमेरिट क्या है दोस्तों? लेस रिस्पॉन्सिबल एग्जीक्यूटिव। जो सरकार होती है वो बड़ी लेस रिस्पॉन्सिबल होती है, क्योंकि एक बात याद रखिएगा, अक्सर जब एक इंसान के पास पूरी की पूरी पावर आ जाती है ना, तो वो उस पावर का गलत इस्तेमाल करता है। हम आजकल देखते हैं, पिछले एक दो साल से हम लोग देख रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप के हर डिसीज़न को अमेरिका के लोग ही क्रिटिसाइज़ करते हैं, मगर कुछ बोल नहीं सकते। क्यों? क्योंकि प्रेसिडेंशियल सिस्टम है, वो चार साल तक तो राष्ट्रपति रहेगा ही रहेगा। तो यहाँ पर जो एग्जीक्यूटिव होती है, जो सरकार होती है, वो बड़ी लेस रिस्पॉन्सिबल होती है, क्योंकि उनकी कोई जवाबदेही नहीं होती है, वो जो मन चाहे वो करते हैं। Deadlock between executive and legislature, अक्सर एग्जीक्यूटिव एंड लेजिस्लेचर की भी तनातनी बनी रहती है, ठीक है, क्योंकि अक्सर क्या होता है कि लेजिस्लेचर ने कोई लॉ पास किया, प्रेसिडेंट का दिमाग खराब हुआ, प्रेसिडेंट ने वीटो पास करके उसको ख़त्म कर दिया, ठीक है, तो डेडलॉक अक्सर बना रहता है। रिजिड गवर्नमेंट, क्योंकि एक इंसान के हाथ में अगर सत्ता है तो वो जो कहेगा वो आपको मानना पड़ेगा। गवर्नमेंट बड़ी रिजिड होती है एंड ये सिस्टम को स्पॉइल करती है। आपने देखा होगा जितने भी तानाशाह थे उन्होंने सिस्टम को स्पॉइल ही किया है, चाहे फिर वो बेनिटो मुसोलिनी हो, चाहे वो आपका आ, क्या बोलते हैं कि एडोल्फ हिटलर हो, फिर चाहे वो शी जिनपिंग हो, ये सिस्टम को स्पॉइल करते हैं, अकेले डिसीजन मेकर होते हैं ना, इसलिए। अब मैं बात करता हूँ पार्लियामेंट्री सिस्टम की, जिसको हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, इसके फीचर्स को देख लेते हैं। पहला कि लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव के बीच में क्लोज रिलेशनशिप होती है। कैसे मैं बताता हूँ, सिंपल सा बात है। हमारे देश में इलेक्शन होती है, हम वोट देते हैं, चुन-, चुनते हैं एमपी को, एमएलए को, वही एमपी, ठीक है, फॉर एग्जांपल हमारे देश के प्रधानमंत्री भी तो एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, वो सरकार भी चलाते हैं, वो पार्लियामेंट में भी रहते हैं, पार्लियामेंट में लॉ बनाते हैं और बाहर निकलकर सरकार चलाते हैं। तो एग्जीक्यूटिव एंड लेजिस्लेचर के बीच में क्लोज रिलेशनशिप होती है। और याद रखिएगा, सरकार रिस्पॉन्सिबल होती है लेजिस्लेचर को, जवाबदेह होती है, जिसको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। डुअल एग्जीक्यूटिव, यहाँ पे एग्जीक्यूटिव क्या होती है, डुअल होती है, एक नॉमिनल होती है, एक रियल होती है। नॉमिनल कौन हो गया? राष्ट्रपति। एग्जीक्यूटिव कौन हो गया, सॉरी रियल कौन हो गया? देश का प्रधानमंत्री। नॉमिनल एग्जीक्यूटिव इसलिए कहते हैं क्योंकि वो नाम मात्र एग्जीक्यूटिव होता है, सब कुछ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के कहने पर करता है, बिना प्राइम मिनिस्टर की डिसीजन के नहीं करता है। तो रियल एग्जीक्यूटिव होता है प्रधानमंत्री, नॉमिनल एग्जीक्यूटिव होता है राष्ट्रपति। तो यहाँ पर डुअल एग्जीक्यूटिव होते हैं। सीक्रेसी ऑफ प्रोसीजर, जो पार्लियामेंट में जो भी आपका काम होता है दोस्तों, वो बड़ी ही सीक्रेसी के साथ होता है। ऐसा नहीं है कि पार्लियामेंट में यहाँ पर, आ, पार्लियामेंट चल रही है और कोई भी घूमते फिरते पहुँच गया, ठीक है, गमछा ओढ़ के कि अरे भैया का चलाता हो, ठीक है, ये सब नहीं हो सकता। बाई कैमरा लेजिस्लेचर, लोकसभा, राज्यसभा, ठीक, जैसे हमारे देश में है, फिर आप कई सारे स्टेट में आपका लेजिस्लेटिव असेंबली है और लेजिस्लेटिव काउंसिल भी है, जिसको हम लोग विधानसभा और विधान परिषद कहते हैं। मगर स्टेट लेवल पे बाई कैमरलिज्म ये कंपलसरी नहीं है, जिसको चाहिए वो रखे, जिसको नहीं चाहिए वो हटा सकता है। नो फिक्स्ड टेन्योर, याद, याद रखिएगा, कहने को पाँच साल होती है, मगर पाँच साल के पहले भी सरकारें गिर जाती हैं। हमारे देश में 1989 से लेकर 1999 तक धड़ल्ले से सरकारें गिरी हैं, कोई सरकार पाँच साल पूरा कर ही नहीं पाती थी। मेरिट क्या होती है? जैसा कि मैंने बताया, क्लोज रिलेशनशिप होती है एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेचर के बीच में। जो लोग पार्लियामेंट के अंदर बैठकर मेजॉरिटी में, जिसके पास मेजॉरिटी होती है जिस भी पॉलिटिकल पार्टी के पास, वो पार्लियामेंट में बैठ के लॉ बनाती है और बाहर निकलकर सरकार चलाती है। तो बेटर कोऑर्डिनेशन होता है लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव के बीच में। प्रिवेंट्स अथॉरिटेरियनिज्म, मतलब कि जो तानाशाही होती है वो कोई नहीं कर सकता, क्योंकि जब आप देश के प्रति जवाबदेह हो, जब आपके हर, अ, स्टेप पर लोग सवाल करते हो आपसे, राइट टू इन्फॉर्मेशन चलता हो, तो आप तानाशाही नहीं कर सकते। रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट होती है, क्यों? क्योंकि रिस-, क्योंकि सरकार का लोगों के प्रति और पार्लियामेंट के प्रति जवाबदेही होती है।
Representing diverse group, simple सा लॉजिक है, हमारे यहाँ हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, then there after आपका छोटी छोटी जाति के लोग, बड़े बड़े जाति के लोग, मतलब मैं छोटी छोटी जाति से किसी पर्टिकुलर जाति को वो नहीं कर रहा हूँ, मेरा मेरा मानना है हमारे देश में जो बहुत छोटी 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 कई सारी जातियाँ हैं उनका भी रिप्रेजेंटेशन होता है, ठीक है। फ्लेक्सिबिलिटी, फ्लेक्सिबल होती है, ऐसा नहीं है कि रिजिड है। पा, अगर पाँच साल के लिए एक बार चुन ली गई तो पाँच साल लगातार रहेगी, गलती करके देखिए हटा दिया जाएगा आपको। या क्योंकि एक बात याद रखिएगा, पार्लियामेंट्री सिस्टम अगर भारत में है तो सबसे बड़ा गुंडा अगर भारत में कोई है तो वो है भारत की जनता, ठीक है। भारत की जनता चाहे तो किसी को भी भगवान बना दे, भारत की जनता चाहे तो किसी को भी नरक में पहुंचा दे। डीमेरिट क्या होते हैं, किसी भी तरह का सेपरेशन ऑफ पावर्स नहीं होता है। मैं आपको रीज़न बताता हूँ। हमारे देश के संविधान में लिखा है कि हॉरिजॉन्टल पावर आपका सेपरेट है बिटवीन एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर, जुडिशरी, मगर आप देखेंगे तो आपको लेजिस्लेचर में एग्जीक्यूटिव कहते हैं ना कि दखल अंदाजी करती नज़र आएगी, एग्जीक्यूटिव में लेजिस्लेचर करती नज़र आएगी, कभी कभी एग्जीक्यूटिव कोशिश करती है पार्लियामेंट जुडिशरी में करने की। याद है ना इंदिरा गांधी ने 1975 में क्या कोशिश की थी कि जुडिशरी उनके कब्जे में आ जाए। तो यहाँ पर सेपरेशन ऑफ पावर नहीं होती है, सिर्फ नाम मात्र की होती है। अनक्वालिफाइड लेजिस्लेचर, मैं आप लोगों को एक आंकड़ा बताना चाहता हूँ कि इस वक्त हमारी 2019 की लोकसभा जो बनी है, जो गठित हुई है, उसमें more than 45 percent member of parliament ऐसे ही हैं जिनके खिलाफ क्रिमिनल केस चल रहे हैं भारत की अलग-अलग अदालतों में। तो यहाँ पर अनक्वालिफाइड लेजिस्लेचर गाते हैं। इनस्टेबिलिटी तो होती ही होती है, ठीक है। अगर आपके पास सपोर्ट है, अगर आप मेजॉरिटी की सरकार चलाते हैं तो आप स्टेबल हैं। अगर आप मेजॉरिटी की सरकार नहीं चलाते हैं तो कभी भी आपको जिसने सपोर्ट किया है वो अपना सपोर्ट खींच कर आपकी सरकार गिरा देगा। Failure to take a prompt decision, क्योंकि सिंपल सा लॉजिक है, सबका आपको सुनना पड़ेगा, तो तुरंत डिसीजन नहीं ले सकते, आपको बहुत ही सोच विचार कर कर सबकी बातों को सुनकर डिसीजन लेना पड़ेगा। ब्यूरोक्रेसी कंट्रोल करती है, ये जितने भी आईएएस ऑफिसर हैं, आईपीएस ऑफिसर हैं, ये कंट्रोल करते हैं। एक बात याद रखिएगा, पार्लियामेंट का काम होता है लॉ बनाना, ब्यूरोक्रेसी का काम होता है लॉ को इंप्लीमेंट करवाना, ठीक है। एंड लास्ट वन है पार्टी पॉलिटिक्स। पार्टी पॉलिटिक्स बहुत तगड़े से होती है। या आप लोगों को पता है कि हमारे देश में पार्टी पॉलिटिक्स बहुत तगड़े से होती है। BJP, Congress, Sapa, Baspa, party politics बहुत तगड़े से होती है। तो दोस्तों ये था प्रेसिडेंशियल और Parliamentary formofgovernment. बीच में हम लोगों ने सेमी प्रेसिडेंशियल के बारे में भी बात की थी। उम्मीद है आप लोगों को मेरे द्वारा समझाया गया ये वीडियो समझ में आया होगा। Wish you all a very good luck, take care, good bye, Shaba खैर, गुड नाइट।